हाफिज़ साहब, दो और चीज़ें भी गुम गई हैं हमारी टीम में से। सुनने में आ रहा है कि अगले टेस्ट के अंदर ना शाहीन है ना इमाम है। शाहीन को भी रेस्ट करने का कहा गया, जबकि पिछले मैच में उनकी जो है वो परफॉर्मेंस तो बहुत अच्छी थी।
देखिए, उनके वर्कलोड के हवाले से काफ़ी बात हो रही थी कि उनको किस तरीके से उनकी हम Pakistan क्रिकेट टीम मैनेजमेंट, चूँकि उन्होंने बॉलिंग खासी की है इन दोनों टेस्ट मैचेस में, और आप देखें कि फिर वो मुसलसल क्रिकेट भी खेलते हुए आ रहे थे।
हम्म।
इसके बाद Pakistan ने न्यूजीलैंड जाना है टी ट्वेंटी मैचेस की सीरीज़ खेलने के लिए, जहाँ पर वो Pakistan टीम के कप्तान भी हैं।
हम्म।
तो वर्कलोड मैनेजमेंट के हिसाब से आप ये चीज़ें कर सकते हैं, इसमें कोई बुराई नहीं है। और ये ठीक है कि अगर आप सीरीज़ का फ़ैसला उसके ऊपर, ये जो मैच का नतीजा है उसके ऊपर असरअंदाज नहीं होना उसने आ, इस मैच के नतीजे ने, तो फिर आपके पास यही है कि आप उनको आराम करवा दें ताकि वो जो उनको रिकवरी का टाइम चाहिए वो मुनासिब अंदाज में हो जाए।
हम्म।
और फिर जब वो इसके बाद अगला Pakistan का चैलेंज है, जो अगली सीरीज़ है, उसके लिए अपने आप को तैयार कर सकें।
हम्म।
और ये इस लिहाज से तो ठीक है अगर आप वर्कलोड मैनेजमेंट करना चाहते हैं, जैसे हारिस रऊफ़ ने कहा था कि वो टेस्ट मैचेस नहीं खेलना चाहते हैं, उनकी उनका उनकी जो फ़िज़िकल फ़िटनेस है या आप ये कहें कि उनकी बॉडी उस लिए तैयार नहीं है कि वो टेस्ट मैच क्रिकेट खेलें, तो आप इसमें ओवर्स निकाल के देखें, मेरा ख्याल है नब्बे से ज़्यादा शायद ओवर्स कर गए दो टेस्ट मैचेस में। अभी मैं देख लेता हूँ, मेरा ख्याल है एक मैच मैच में एक इनिंग्स में तो उन्होंने मेरा ख्याल है पच्चीस से तीस के दरमियान में ओवर्स किए थे एक इनिंग्स में।
हम्म।
तो जब आप इतनी लंबी बॉलिंग करते हैं तो आप उसका अंदाज़ा कर लें कि अगर आप एक मैच में चालीस ओवर्स कर जाएँ टेस्ट मैच में, तो इसका मतलब है कि आप चार वनडे मैचेस खेल गए, क्योंकि आपने हर वनडे मैच में दस ओवर्स करते हैं, दस ओवर्स का कोटा होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और अगर आप उसको आ, ले जाएँ टी ट्वेंटी मैचेस के ऊपर, तो चालीस ओवर्स का मतलब ये है आ, कि आप दस मैचेस खेल गए टी ट्वेंटी के, क्योंकि आपने हर टी ट्वेंटी मैच में चार ओवर्स का कोटा होता है।
बिल्कुल।
तो यहाँ से आप अंदाज़ा लगा लें कि आपको आपकी कितनी एनर्जी लगती है, कितनी आपका ज़ोर लगता है, कितनी आपकी जो जो बॉलिंग मसल्स हैं वो इस्तेमाल होते हैं, मजमूई तौर पर आपकी जिस्म कितना उसके ऊपर काम करता है। तो इस चीज़ को देखते हुए, ये वर्कलोड मैनेजमेंट को आ, सामने रखते हुए, ये कोई ऐसी बात नहीं है आप आराम दे सकते हैं।
बिल्कुल ऐसे।
ये होता है आराम, ये होता है, ये फ़र्क होता है आराम में और ड्रॉप में।
हम्म। हम्म।
अब जो दूसरे खिलाड़ी हैं वो इमाम हैं, उनको आराम नहीं दिया गया, वो ड्रॉप हुए हैं अपनी ख़राब कारकर्दगी की वजह से, ठीक है।
वो ड्रॉप हुए हैं।
तो इमाम की जगह पर साइम अयूब के लिए खुशखबरी है और वो इस लिहाज से भी खुशकिस्मत हैं कि उनका एक तो मुश्किल कंडीशंस में हो रहा है ना उनका टेस्ट डेब्यू, लेकिन वो खुशकिस्मत इस लिहाज से भी हैं कि चूँकि जो उनके शॉट्स हैं वो एक ऐसी जगह पर उनको अपने टेस्ट करियर के आगाज़ का मौका मिल रहा है जहाँ पर शॉट्स लगते हैं, बाउंस अच्छा होगा ऑस्ट्रेलिया में और रन्स बनाने के मौके उनके पास होंगे, दबाव किसी किस्म का नहीं होगा मासिवाय इसके कि उनका पहला टेस्ट मैच है, क्योंकि Pakistan की सीरीज़ का फ़ैसला पहले से हो चुका है।
हम्म।
तो जैसा कि कल भी हमने ज़िक्र किया था साइम के हवाले से कि उनके लिए नेक तमन्नाएँ हैं, उनसे बहुत ज़्यादा उम्मीदें हैं लोगों को, उनको उनके बारे में बहुत ज़्यादा बात होती है, उनके सलाहियत बहुत है उनमें। आ, वो आ, लोगों को जब वो देख खेलते हैं तो लोगों को देखते हुए अच्छा लगता है कि उसमें जारहाना अंदाज़ भी शामिल है, उसमें आपको एलिगेंस भी नज़र आती है, उसमें आपको कॉन्फिडेंस भी नज़र आता है।
हम्म।
तो ये सारी चीज़ें हैं जो देखने वालों को अच्छी लगती हैं। लेकिन टेस्ट क्रिकेट बिल्कुल एक मुख्तलिफ क्रिकेट है। फर्स्ट क्लास क्रिकेट में उन्होंने रन्स किए, टी ट्वेंटी क्रिकेट में जहाँ पर उनको मौका मिला उन्होंने रन्स किए।
हम्म।
आ, ये एक नए दौर का आगाज़ हो सकता है Pakistan की ओपनिंग के शोबे में कि जब वो दौर जदीद में Pakistan की तरफ से टेस्ट क्रिकेट का आगाज़ कर रहे हैं तो बहुत ज़्यादा नेक तमन्नाएँ उनके लिए हैं कि अल्लाह उनको कामयाब करे और वो एक तवील अरसे तक कामयाबी के साथ Pakistan टीम की नुमाइंदगी करें और जब तक वो Pakistan टीम का हिस्सा रहें Pakistan टीम की कामयाबियों में उनका अहम किरदार हो और आ, Pakistan के लिए ज़्यादा देर तक वो लोगों को, चूँकि करोड़ों लोग हैं Pakistan में जो क्रिकेट देखते हैं और दुनिया भर में बहुत बड़ी तादाद है लोगों की जो क्रिकेट को पसंद करती है, तो उन सब के लिए एक ऐसा खिलाड़ी जिसको देखने के लिए लोग स्टेडियम तक आएँ, उनमें वो सलाहियतें ज़रूर मौजूद हैं।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। अ, लेकिन हाफिज़ साहब, आपको नहीं लगता कि जो हमारा आखिरी टेस्ट था, क्योंकि सीरीज मैटर नहीं कर रही हैं अभी, ज़रूरी चीज़ जो है वो ये आप समझ लें कि मुकाबला जो है वो टेस्ट चैंपियनशिप का भी मुकाबला है, हमारे लिए पॉइंट्स बहुत कीमती हैं।
हम्म। ये भी बात ठीक है, बात आपकी ठीक है कि आपके पास पॉइंट्स होते हैं, चूँकि ये टेस्ट मैचेस सिर्फ वो नहीं है कि जो आप बायलैटरल सीरीज़ खेल रहे हैं और उसका कोई फ़र्क दूसरी चीज़ों पर, लेकिन आपने साथ ही साथ ये भी चलना है कि आपने अपने प्लेयर्स को भी इन्हीं मैचेस के ज़रिए ही मौक़े देने हैं, यहीं से उनको अपनी सलाहियतों को इजहार के लिए आपने दुनिया के सामने लाना है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
ये बात भी ठीक है, लेकिन हम तो ओवर एट की वजह से भी पॉइंट्स हमें मिलते कम है, कट ज़्यादा जाते हैं। <laughs> तो ये बात भी अपनी जगह पर बिल्कुल ठीक है, लेकिन उसमें ज़्यादा बेहतर जो गुज़िश्ता बरस Pakistan का गुजरा था ना, Pakistan के लिए वर्ल्ड टेस्ट चैम्पियनशिप का वो वाला साइकिल सबसे बेहतर था, जब आप बहुत ज़्यादा क्रिकेट अपने मैदानों पर खेले।
हम्म।
अब इस मरतबा Pakistan नहीं खेलेगा और Pakistan इस साल में भी मेरा ख्याल है कि शायद आधे मैचेस खेल रहा है टेस्ट मैचेस, जितने इंडिया खेल रहा है टेस्ट मैच, Pakistan उससे आधे खेल रहा है लगभग।
बिल्कुल। हम्म। आधे खेल रहा है, बिल्कुल।
पता नहीं Pakistan सात आठ टेस्ट मैचेस खेल रहा है, इंडिया ने पंद्रह सोलह मैचेस खेलने हैं, तो आप देखेंगे फ़र्क कितना है।
हम्म। हम्म।
पंद्रह टेस्ट मैचेस साल में बहुत होते हैं, ठीक है, और आठ टेस्ट मैचेस का मतलब ये है कि आप महाना भी एक टेस्ट मैच आपको खेलने को नहीं मिलता है।
हम्म।
तो ये टेस्ट मैचेस की तादाद Pakistan के लिए ज़रा कम है, लेकिन इसके बावजूद भी अगर हम देखते हैं तो पॉइंट्स की अहमियत ज़रूर है, लेकिन आपको कहीं ना कहीं लोगों ने जाना है, लोगों ने आना है, उन चीज़ों को भी सामने ही अपने रखना है।
हम्म। हम्म।
अगर हम सिर्फ पॉइंट्स की वजह से फिर हम शाहीन को भी रेस्ट नहीं करा सकते, उनका भी वर्कलोड मैनेज हमने करना है, तो फिर हम उसको भी ड्रॉप नहीं कर सकते, आराम नहीं दे सकते, ठीक है।
बिल्कुल ऐसे ही है। हम्म।
तो इसलिए ये चीज़ें अपनी जगह पर अहमियत रखती हैं, लेकिन जो लोग Pakistan की टीम का हिस्सा बनते हैं उनमें इतनी अहलियत होती है कि वो अपनी सलाहियतों के बलबूते पर Pakistan के लिए मैचेस जीतें। तो मैचेस जीतने चाहिए, पॉइंट्स की अहमियत तो किसी भी सूरत कम नहीं होती।
हम्म। अच्छा, इसी बात पर मैं वापस आना चाहूँगी, लेकिन उससे पहले कमिंग टू you रिदा, क्या कमेंट है, क्या कहेंगी?
कहीं गुम तो नहीं गई हो कहीं पे?
<laughs>
बिल्कुल भी नहीं। जुनैद खान ने कमेंट किया है, पाकिस्तानी टेस्ट और ओडीआई मैच जब जीतेगा मैम तब तक आप babar azam को रेस्ट नहीं देंगे और उसको आप कहोगे भाई आप रेस्ट करें और अपनी फिटनेस पे मेहनत करें और अच्छी कर जाता है, इंशाल्लाह Pakistan के लिए बहुत अच्छी बात होगी। क्या
इंशाअल्लाह जी, उम्मीद की जा सकती है।
आज बाबर को रेस्ट की बातें हो रही हैं, लेकिन मेरा ख्याल है कि एक ऐसे इसके लिए ना बहुत सारी जो अवामिल हैं आप उनको देखना पड़ता है।
हम्म।
आप कब आराम करवा रहे हैं किसी को, क्यों करवा रहे हैं, आपकी सोच उसके पीछे क्या है और आप वापसी कैसे करा सकते हैं। देखें इस वक्त जो हालात हैं babar azam के कि अभी अभी आपने उनसे कप्तानी उनकी गई है तीनों फॉर्मेट की, गो कि Pakistan क्रिकेट बोर्ड उनको तीनों से नहीं अलग करना चाहता था, लेकिन वो तीनों से अलग हुए।
हम्म हम्म
आ, तो अब आप उनको अगर आराम की तरफ लेकर जाते हैं तो आप तो सबसे पहले अपने बेस्ट बैटर से महरूम होंगे।
हम्म
और दूसरी बात यह है कि जो उनके जहन में कहीं ना कहीं अगर कोई मनफी ख़यालात हैं तो उनको तक़वियत पहुंचेगी और वो कितना ज़्यादा कंफर्टेबल हो सकता है, इतना पुरसकून महसूस ना करें।
बिल्कुल। हम्म
सो आराम के लिए वक्त का तअय्युन बहुत ज़रूरी है। हालात उसके लिए आपको ऐसे रखना पड़ते हैं कि कहीं ना कहीं खिलाड़ियों में ये जो है ना अदम तहफ़्फ़ुज़ ना हो, अदम तहफ़्फ़ुज़, इनसिक्योरिटी नहीं होनी चाहिए कि अगर आप बाबर को, वैसे तो वो साल भी बाहर बैठे रहें तो वो इतने बासलाहियत हैं कि वो वापस आएंगे तो सीधा Pakistan की टीम में आ जाएंगे, लेकिन इसके लिए वक्त का तअय्युन ज़रूरी है, खिलाड़ी को एतमाद में लेना ज़रूरी है।
हम्म बिल्कुल। हम्म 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 हम्म
आपने अपने मुस्तकबिल की चीज़ों को देखना है कि हमारे पास आने वाली क्रिकेट क्या है, अभी क्या आराम कर सकते हैं। अभी तो वो न्यूजीलैंड की सीरीज़ है, उसके बाद आप देखें आपकी पीएसएल आ जानी है, ठीक है, तो पाँच छः हफ्तों की आपकी क्रिकेट वो होगी पीएसएल की, तो क्या आराम करेंगे?
बिल्कुल ऐसे ही है, एक के बाद एक मैच है, बिल्कुल।
अभी वो वक्त नहीं है।
क्या आराम करेंगे।
बात हो रही है इस हवाले से कि उनको आराम करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। मेरा ये ख्याल है कि बाबर को बैक करने की ज़रूरत है और जो उनकी ट्रू पोटेंशियल है हमें उसके ऊपर उनके उनसे काम लेने की ज़रूरत है कि वो अपनी ट्रू पोटेंशियल पे आकर परफॉर्म करें और जो उनकी असल सलाहियतें हैं उसके मुताबिक खेलते हुए Pakistan की कामयाबियों में अपना किरदार अदा करें।
हम्म हम्म
या ऐसे खिलाड़ी रोज़ रोज़ थोड़ा आते हैं कि आपका दिल करे तो उठा के बाहर रख दें, आपका दिल करे तो आप उनको टीम में शामिल करें, आपका दिल करे तो आप ये सोचना शुरू कर दें।
हम्म
और फिर ये है कि आपका आपका रास्ता क्या है आगे बढ़ने का, आप किसको लेके आएंगे, कैसे लेके आएंगे, मुतबादल आपके पास क्या है।
हम्म
तो ये कोई इतनी आसान चीज़ नहीं और बाबर कोई इतना ऐसा खिलाड़ी नहीं है कि आप उसके बारे में आपको आपको रात को ख्वाब आए तो आप अगले दिन उसको टीम से ड्रॉप कर दें, ये नामुनासिब तरीकाकार है।
बिल्कुल बिल्कुल। उसके बगैर आप हम्म बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही है।
आपका बेस्ट प्लेयर है, दुनिया के बेहतरीन खिलाड़ियों में उनका शुमार होता है, तो उसके बारे में बड़े सो, सोच समझ कर फैसला करना चाहिए। और जिस अंदाज में कप्तानी वैसे ठीक है उनकी नहीं थी, कप्तानी के बारे में उनके बहुत ज़्यादा अजीब सी चीज़ें थी, लेकिन उस वक्त भी जैसे उनको कप्तानी से Pakistan क्रिकेट बोर्ड ने हटाया है, मतलब इससे बेहतर तरीका इख्तियार किया जा सकता था।
हम्म हम्म
आपको सामने रखना चाहिए कि जब आपने उन्हें कप्तान बनाया था उस वक्त आपका रवैया क्या था, और जब आपने उन्हें कप्तानी से हटाया उस वक्त आपका रवैया क्या था। खिलाड़ी आते हैं, खेलते हैं, कभी अच्छा खेलते हैं, कभी अच्छा नहीं खेलते हैं, कभी कामयाब होते हैं, कभी कामयाब नहीं होते हैं, ठीक है।
बिल्कुल।
लेकिन जो उनकी टीम के साथ वाबस्तगी होती है, जो उनकी खिदमात होती हैं, उनको इस तरीके से आप आपको मतलब जब आप कोई भी जिम्मेदारी वापस लेते हैं तो उतनी ही इज़्ज़त के साथ आपको वापस लेनी चाहिए जितनी एतमाद और इज़्ज़त के साथ आपने उनको कोई ज़िम्मेदारी दी थी।
हम्म।
तो अभी जब आराम की बातें हैं तो ठीक है, कर लेंगे आप, आराम करवा लें। पहले कौन सा वो सारे खिलाड़ियों का बैग वो बाबर उठाता है जो उसको आराम की ज़रूरत है, उसको अभी अभी वक्त भी नहीं है, और अभी मेरा ख्याल क्रिकेट भी इतनी है कि उसके पास आप उसको दे नहीं सकते, क्योंकि आप क्या आराम दे सकते हैं।
<laughs> अच्छा, मैं
न्यूजीलैंड की सीरीज़ है ना, न्यूजीलैंड की सीरीज़ है ना, उसके बाद फिर पीएसएल शुरू हो जाएगी, तो आराम उसके दौरान में कर लें।
बिल्कुल ऐसे फिर आपके पास रिप्लेसमेंट में क्या है? हम्म। हम्म।
अभी भी तो देखें ना, दूसरा टेस्ट मैच शुरू हुआ था आ, कौन सी तारीख को शुरू हुआ था, लेकिन मेरा ख्याल है कि ये ख़त्म हो गया था नए साल से पहले ही, तो आठ दस दिन का तो इसमें भी वक्फा था टेस्ट मैच में, तो आराम हो गया।
आराम का वक्त ही नहीं है, वक्फा था, आराम हो गया बिल्कुल।
अब शाहीन को भी देखें, जब टेस्ट मैच दूसरा ख़त्म हुआ आ, तो Pakistan आ, की टीम मैनेजमेंट ने मेरा ख्याल है ये कहा था कि हम इन इनसे बहुत ज़्यादा बॉलिंग नहीं करवाएंगे, ठीक है, इसलिए कि वो उनका वर्कलोड मैनेज करना है और ड्यूरिंग जो है आराम के दिन है उसमें प्रैक्टिस सेशन में उनसे बॉलिंग नहीं करवाई जाएगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसी तरीके से आराम मिलता रहता है खिलाड़ियों को। लीग क्रिकेट के ऊपर आप उनसे कह दें, आप उनसे रिक्वेस्ट करें कि अगर आप समझते हैं कि आपको आराम की ज़रूरत है तो आपके जो लीग क्रिकेट के कॉन्ट्रैक्ट है हम आपको Pakistan क्रिकेट बोर्ड उसके अदा कर देता है आपको, आप लीग क्रिकेट ना खेलने जाएँ, आप Pakistan के ले रहे हैं, हम आपको पैसे दे देते हैं जो आपका माली नुकसान लीग क्रिकेट की तरफ से हो रहा है।
हम्म। हम्म।
तो आप इस तरीके से भी मैनेज कर सकते हैं ना लोगों को।
हम्म।
लाजिम तो नहीं है कि आपने नेशनल ड्यूटी से उनको लेना है जी, इनको आराम करवाना है। आराम करवाने वालों के बारे में भी ये देखने की ज़रूरत है कि किस आ, सोच के तहत करवाया जा रहा है, वहाँ कौन लोग हैं, क्योंकि Pakistan में बहुत सारे फ़ैसले लोग अपनी ज़ाती पसंद नापसंद की वजह से करते हैं, लोग ज़ाती इख्तलाफात की वजह से करते हैं।
हम्म।
तो फिर जब आपकी तारीख़ ये हो और आपको ऐसी चीज़ें दाएं बाएं से इधर उधर से सुनने को भी मिलती रहे, तो फिर आराम वाला जो, और उसको आराम करवाना है और हाँ वो, वो हाँ।
आराम वाला जो पहलू है वो कहीं ना कहीं कम पड़ जाता है। मैं एक और चीज़ ऐड करना चाहूँगी कि आ, मुझे ऐसा लगता है पर्सनली कि एक खिलाड़ी जो है वो खेलने से अपनी सलाहियात को बेहतर करता है।
हम्म।
अगर आप उसको रेस्ट करवाते हैं ज़रूरत से ज़्यादा, एक ख़ास मुद्दत से ज़्यादा, तो शायद वो अपनी उन सलाहियात से महरूम भी हो सकता है, क्योंकि practice makes a man perfect.